हेलो फ्रेंड्स, आज हम जानेंगे सूर्य ग्रहण के बारे में, जो कि solar eclipse होता है। उससे पहले जानते हैं eclipse क्या होता है। ग्रहण तब लगता है जब अंतरिक्ष में एक चीज के कारण दूसरी चीज दिखाई नहीं देती। ग्रहण दो तरीके के होते हैं, सूर्य ग्रहण और चंद्र ग्रहण, means solar eclipse and lunar eclipse. इस वीडियो में हम बात करेंगे solar eclipse के बारे में। अभी आप स्क्रीन पर देख सकते हो, सूरज, चंद्र और धरती एक ही लाइन में है, जिसके कारण चंद्र की छाया पृथ्वी पे पड़ रही है। इस कारण जो उस साइड पे जो लोग रहते हैं उन लोगों को सूरज नहीं दिखेगा और उस एरिया के आसपास रहने वाले लोगों को सूरज पार्शली दिखेगा और इसी को हम सूर्य ग्रहण कहते हैं। आपको तो पता होगा, चंद्र धरती के चक्कर काटता रहता है और धरती सूरज के चक्कर काटती रहती है और इसी बीच में ऐसी सिचुएशन बन जाती है, मून धरती और सूरज के बीच में आ जाता है। इसी को हम solar eclipse कहते हैं। सूर्य ग्रहण पृथ्वी के कुछ ही हिस्सों में दिखता है। सूर्य ग्रहण के तीन टाइप्स होते हैं, total eclipse, annular eclipse, partial eclipse. पहले समझते हैं Total Eclipse को। Total Eclipse का मतलब जब चंद्र सूरज को पूरी तरह से ढक देता है, जैसे कि स्क्रीन पर दिख रहा है। दूसरा टाइप है Annular Eclipse. इसमें चंद्रमा सूरज को ढक देता है, लेकिन सूर्य चंद्रमा के किनारों से दिखता है। पार्शियल eclipse में सूर्य का एक ही हिस्सा चंद्रमा कवर करता है, जैसे कि स्क्रीन पर दिख रहा है। क्या solar eclipse सच में खतरनाक होता है? और होता है तो क्यों? Solar eclipse के टाइम पे सूरज हमारे आंखों के कंपैरिजन से ज़्यादा तेज रोशनी फेंकता है, जिससे आंखों के रेटिना को नुकसान हो सकता है। इसीलिए ये एडवाइस दी जाती है, खुली आंखों से सूरज को मत देखना। Solar eclipse को देखने के लिए अलग टाइप के गॉगल्स मिलते हैं।
अब जानते हैं solar eclipse की कुछ इंटरेस्टिंग बातें। eclipse वर्ड एक ग्रीक वर्ड से बनाया गया है। इसका मतलब होता है डाउनफॉल। क्या आप जानते हैं ज़्यादा से ज़्यादा solar eclipse seven and half minute का हो सकता है और एक साल में मैक्सिमम से मैक्सिमम पाँच solar eclipse हो सकते हैं। और सबसे इंटरेस्टिंग, solar eclipse में एनिमल्स कभी-कभी कंफ्यूज्ड हो जाते हैं और थोड़ा स्ट्रेंज बिहेव करते हैं। That's all for today. Next video में लूनार eclipse के बारे में जानेंगे। Thanks for watching my video. Please like, share and subscribe. Have a nice time.